नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपना काम अच्छे से कर पा रहे होंगे, पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे और घर पे सारे लोग स्वस्थ होंगे। ठीक है, तो आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं mixture and alligation, यानी कि मिश्रण के प्रश्न जो SSC CGL mains 2019 में पूछे गए। हमने ऑलरेडी कुछ टॉपिक्स कर लिए हैं टॉपिक वाइज में, शिफ्ट वाइज मैंने CHSL, CGL pre, CGL mains, CPO, phase eight, I B A C I O, M T S सारे के शिफ्ट वाइज करवा दिए। chsl का टॉपिक वाइज भी करवा दिया। और जो 2020 के एग्जाम्स हुए हैं उसमें, मतलब 2020 में जो एग्जाम्स हुए हैं लाइक cgl mains वगैरह, इसके टॉपिक वाइज चल रहे हैं। MTS की क्लासेस बहुत जल्द शुरू की जाएंगी, जो चैनल पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। मैंने क्लासेस के बारे में बता दिया कैसे चलेंगी। दूसरी चीज़, जो हमने MTS का पेपर सॉल्व करना शुरू किया है वो इस वजह से किया है ताकि जैसे आप लोग एग्जाम में जाएं तो आपके अंदर ये डर ना रहे कि पेपर करना कैसे, अप्रोच क्या होनी चाहिए, सारी चीज़ आपको इस चैनल पे प्रोवाइड की जाएगी। I hope आपको ये चैनल यूजफुल लग रहा हो और आपके काम आ रहा हो। अगर थोड़ा सा भी काम आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा और कैसा कंटेंट आप चाहते हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। PDF मैंने टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी शेयर कर दिया है, जिन लोगों ने नहीं डाउनलोड किया टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं उधर, ठीक है। डाउनलोड कर लीजिएगा क्योंकि वो यूज़फुल है और आप रखे रहेंगे तो बार-बार आपको वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी। जो लोग कह रहे थे mixture and alligation टफ है, तो भाई मेरे आज देख लेना कि ऐसे क्वेश्चन cgl mains में आते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि mixture alligation के क्वेश्चन ही बहुत बिलो लेवल के आते हैं, वो तो बिलो लेवल के आते ही हैं। अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता है तो cgl mains नहीं, कोई भी जो SSC की परीक्षा होती है उसमें mixture and alligation का कोई क्वेश्चन जो आएगा आराम से तड़ाक से विद इन 1 मिनट करके चले आओगे। कोई क्वेश्चन ऑप्शन से हो जाएगा, कोई क्वेश्चन बेसिक से हो जाएगा, मतलब कुल मिला के आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होनी चाहिए, आप कर लोगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये mixture alligation जिन्होंने कभी नहीं पढ़ा उनको भी सारी चीज़ें समझ में आएंगी क्योंकि मैं बेसिक से ही सारे क्वेश्चंस करवा दूंगा। तो चलो आते हैं पहले प्रश्न पे। अच्छा, पहला प्रश्न देखिएगा, कहा गया A and B are solutions of acid and water. A और बी दो लोग मिश्रण हैं एसिड और पानी के, यानी अम्ल और पानी के मिश्रण हैं, विलयन या मिश्रण के हैं। The ratios of water and acid in A and B are four is to five and one is to two respectively, यानी कि मिश्रण ए और मिश्रण बी में वाटर और एसिड यानी पानी और अम्ल का अनुपात चार अनुपात पाँच और एक अनुपात दो है क्रमशः। If X liters of mixture A is mixed with Y liters of mixture B, then the ratio of water and acid in the mixture becomes eight is to thirteen. What is the ratio of X and Y?
आपसे कहा गया कि अगर mixture ए का एक्स लीटर mixture बी के वाई लीटर के साथ मिलाया जाता है तो एसिड और वाटर का जो वाटर और एसिड का जो रेशियो होता है वो आठ अनुपात तेरह हो जाता है। तो आपको एक्स और वाई का अनुपात बताना है। क्वेश्चन समझ में आ गया, दो mixture हैं जिनको एक्स अनुपात वाई के अनुपात में मिलाया जाता है, तो जो हमें एसिड और वाटर का रेशियो मिल के आता है वो आठ अनुपात तेरह मिलता है। आपसे एक्स अनुपात वाई पूछा गया, बहुत आसान सा प्रश्न है, राइट। अब देखो एक चीज़ बताओ, सबसे पहले देखो आप, सबसे पहले मैं एकदम बेसिक से जा रहा हूँ। देखो मैं लिख रहा हूँ mixture ए और यहाँ पे लिख रहा हूँ mixture बी, यहाँ पे लिख रहा हूँ एसिड और यहाँ पे लिख रहा हूँ वाटर, ठीक है, एसिड एंड वाटर लिख लिया। अब देखो अगर मैं पहले में बात करूँ तो ये एसिड एंड वाटर नहीं, वाटर एंड एसिड लिख दो ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, जिस जिस क्रम में दिया गया वही लिख लो, वाटर और एसिड यहाँ पे लिख लो, ठीक है। अब देखो पहले mixture की बात की गई, इसमें कितने अनुपात में, चार अनुपात पाँच के अनुपात में। दूसरा mixture देखिएगा, इसमें वन इस टू टू के रेशियो में, ठीक है, और इसको एक्स अनुपात में मिलाया गया है, इसको वाई अनुपात में मिलाया गया है, और जो फाइनल निकल के आता है वो आठ अनुपात तेरह। देखो सीधी सी बात है, अगर कोई चीज़ चार अनुपात पाँच के अनुपात में है, it means अगर मैं बात करूँ इसमें वाटर की मात्रा, तो वाटर आप कहेंगे चार हिस्सा है आउट ऑफ चार प्लस पाँच, यानी कि वाटर है चार बटे नौ हिस्सा, और एसिड कितना बचेगा तब पाँच बटे नौ हिस्सा, क्योंकि नौ में से पाँच। ऐसे अगर mixture बी की बात करें तो तीन में से एक हिस्सा वाटर है, यानी एक बटे तीन हिस्सा वाटर है, और एसिड भी दो बटे तीन हिस्सा है, ठीक है। अब अगर एक्स लीटर mixture ए का मिलाया जाएगा तो इसमें वाटर कितना हो जाएगा, फोर बाई नाइन एक्स, ठीक है। ऐसे अगर mixture बी का वाटर मिलाया जाएगा, mixture बी वाई लीटर मिलाया गया है, उसका एक बटे तीन हिस्सा वाटर है, यानी वाटर इसका इससे कितना निकलेगा, वाई बटे तीन, तो कुल वाटर कितना हो जाएगा, फोर बाई नाइन एक्स पहले mixture का, वाई बाई थ्री दूसरे mixture का बटे। अगर एसिड एसिड की बात करें तो पाँच बटे नौ एक्स पहले से मिल रहा है प्लस दो बटे तीन वाई दूसरे से मिल रहा है, या हम कहें दो वाई बटे तीन दूसरे से मिल रहा है, और ये जो अनुपात आ रहा है ये कितना आ रहा है, ये एसिड और वाटर का, और वाटर और एसिड का अनुपात कितना आ रहा है, आठ बटे तेरह। मैं फिर से समझा दे रहा हूँ, देखो आपको दिया गया था चार अनुपात पाँच के अनुपात में mixture ए में वाटर और एसिड का अनुपात है और बी में एक अनुपात दो में। तो अगर मैं बात करूँ कि वाटर कुल कितना हिस्सा है, तो आप कहेंगे अगर टोटल नौ है तो चार हिस्सा उसमें वाटर है, यानी हम कह सकते हैं चार mixture का चार बटे नौवां हिस्सा वाटर होगा, यानी अगर mixture एक्स लीटर है तो उसका चार बटे नौवां हिस्सा वाटर होगा। अगर चार बटे नौवां हिस्सा वाटर हो गया तो पाँच बटे नौवां हिस्सा एसिड हो जाएगा। ऐसे एक बटे तीसरा हिस्सा दूसरे mixture में वाटर है तो दो बटे तीसरा हिस्सा एसिड हो जाएगा, और टोटल वाटर बटे टोटल एसिड आपको दिया गया आठ अनुपात तेरह। बस इसी को सॉल्व कर लेना है, ठीक है। तो सॉल्व करिए। अब देखो कहें कुछ लोग कहेंगे कि अब इसको कैसे सॉल्व करें मेरे भाई। देखो ये आठ बटे तेरह है, कितना है, आठ बटे तेरह।
आप एलसीएम ले लो ना, एलसीएम ले लो, तो मैं एलसीएम ले ले रहा हूँ, मैं बेसिक से करवा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। अभी मैं ट्रिक भी बता दूंगा, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देखो अगर यहाँ एलसीएम लोगे तो यहाँ पे नौ है, यहाँ पे तीन है, तो नौ बना लो, तो कैसे होगा, ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस ये कितना हो जाएगा, तीन से ऊपर नीचे गुणा यानी थ्री वाई, ऐसे नीचे five x plus six y, ये बराबर आठ बटे तेरह दिया गया। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो तेरह चौको बावन एक्स और इधर चालीस एक्स प्लस में, यानी कि घटेगा तो ये बारह एक्स हो जाएगा बराबर आठ छक्के अड़तालीस वाई, तेरह तिया उनतालीस वाई, यानी कि अरे देखो आठ छक्के अड़तालीस और उनतालीस, अड़तालीस और उनतालीस का डिफरेंस नौ, यानी कि नौ वाई। अब एक्स बटे वाई निकाल लो तो यानी एक्स बटे वाई बराबर आ गया नौ बटे बारह, यानी तीन तिया नौ, तीन चौको बारह, यानी एक्स अनुपात वाई आ गया तीन अनुपात चार, तीन अनुपात चार। तो बेसिक से आपको समझ में आ गया। अब करते हैं ट्रिक से, यानी एक्स अनुपात वाई कितना आ गया तीन अनुपात चार। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका क्या कहता है, देखो mixture ए देखो, mixture बी देखो, इसमें एसिड और वाटर का क्या रेशियो है, मतलब वाटर और एसिड का फोर इज टू फाइव, तो इसमें कितना है वन इज टू टू, ठीक है कहा गया। अब देखो अगर हम ऑप्शन से चेक करें कि तीन अनुपात चार के अनुपात में मिलाया जाता है, एक चीज़ बताओ कि अगर हम तीन अनुपात चार के अनुपात में इस mixture को मिला दें तो हमारा एसिड और वाटर का रेशियो कितना होना चाहिए, आठ अनुपात तेरह होना चाहिए। अब आप देखो, आपको पता है चार बटे नौवां हिस्सा क्या है, चार बटे नौवां हिस्सा क्या है, एसिड वाटर है, और पाँच बटे नौवां हिस्सा एसिड है। ऐसे एक बटे तीसरा हिस्सा यहाँ पे, दो बटे तीसरा हिस्सा यहाँ पे, ठीक है। तो आप एक काम करो, सीधे सीधे आप तीन अनुपात चार के अनुपात में मिला के देख लो। अगर तीन अनुपात चार के अनुपात में मिलाने पे आठ अनुपात तेरह हो जाता है तो आपका आंसर सही हो जाएगा। तो अगर तीन लीटर मिलाओगे, आपको पता है चार बटे नौवां हिस्सा क्या होता है, इसमें वाटर होता है, तो तीन का चार बटे नौवां हिस्सा यानी चार बटे तीन लीटर वाटर यहाँ से मिल गया, और प्लस चार लीटर अगर मिलाओगे तो उसका एक बटे तीन हिस्सा वाटर होगा दूसरे mixture में, यानी चार बटे तीन इधर से भी मिल गया। अगर हम एसिड की बात करें तो पाँच बटे नौ हिस्सा होता है, तो अगर तीन लीटर मिलाओगे तो तीन गुणे पाँच बटे नौ यानी पाँच बटे तीन इधर से क्या मिल गया, एसिड मिल गया। और ऐसे वो मतलब, और इधर से कितना मिलेगा, चार लीटर मिलाते हैं और दो बटे तीन हिस्सा उसका एसिड होगा, यानी आठ बटे तीन इधर से मिल गया, यानी तीन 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 हर जगह कट गया, यानी चार चार आठ बटे पाँच आठ तेरह, यानी आठ बटे तेरह जो चाहिए था वही मिल गया, यानी ये ऑप्शन सही है। एक ये तरीका हो गया। तो आप ऑप्शन पुटिंग से भी कर सकते हैं। और एक सबसे बेसिक तरीका क्या है, देखो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको ऐसे सरका रहा हूँ। देखो कहा गया mixture ए की अगर बात करें तो आपको पता है चार अनुपात पाँच के अनुपात में वाटर और एसिड है, यानी अगर मैं वाटर की मात्रा की बात करूं तो चार बटे नौवां हिस्सा यहाँ पे वाटर है। ऐसे दूसरे mixture में बात करूं तो एक बटे तीन हिस्सा दू, दूसरे में वाटर है। और मैं परिणामी में कितना वाटर चाहिए, आठ हिस्सा चाहिए, आउट ऑफ आठ प्लस तेरह इक्कीस। बस इसी को सॉल्व कर लेना है। यानी हमें चार बटे नौ एक बटे तीन का रिजल्टेंट, यहाँ पे देखिएगा मैं महीन महीन लिख दे रहा हूँ, यानी हमें क्या चाहिए, चार बटे नौ और ये कितना था, एक बटे तीन का रिजल्टेंट कितना चाहिए, आठ बटे इक्कीस। बस इसी को निकाल लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। तो आप कहेंगे कि चार बटे नौ में से आठ बटे इक्कीस घटेगा, मतलब चार बटे नौ नहीं, आठ बटे इक्कीस में से चार बटे नौ घटाइए और एक बटे तीन में से ऐसे आठ बटे इक्कीस में से ऐसे देखो यहाँ पे देखो आठ बटे इक्कीस में से एक बटे तीन घटाइए और इसका जो अनुपात होगा वही एक्स अनुपात वाई आ जाएगा, क्योंकि हमें चार बटे नौ और एक बटे तीन का रिजल्टेंट आठ बटे इक्कीस करना है, यानी आठ बटे इक्कीस पहले आठ बटे इक्कीस चार बटे नौ में से घटाओगे और एक बटे तीन आठ बटे इक्कीस में से घटाओगे और जो अनुपात आएगा वही हो जाएगा आपका एक्स और वाई का अनुपात। यानी चार बटे नौ, अगर हम चार बटे नौ में से आठ बटे इक्कीस घटाएंगे तो कुछ लोग कहेंगे कि कठिन है, बिल्कुल कठिन नहीं है। चार बटे नौ माइनस आठ बटे इक्कीस कितना हो जाएगा, चार बटे तीन कॉमन ले लो, चार बटे तीन कॉमन लोगे तो इधर कितना बचेगा एक बटे तीन, इधर कितना बचेगा दो बटे सात। सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा चार बटे तीन इंटू सात माइनस छः बटे इक्कीस यानी एक बटे इक्कीस, यानी ये चार बटे तिरसठ हो गया, ठीक है। और इधर अगर आठ बटे इक्कीस में से एक बटे तीन घटाओगे तो ये सात बटे इक्कीस लिखा हुआ है, आठ बटे इक्कीस, यानी ये आ जाएगा एक बटे इक्कीस, यानी इधर आ गया एक बटे इक्कीस, इधर आ गया चार बटे तिरसठ। अब तिरसठ से दोनों में गुणा कर दो तो तिरसठ से गुणा करोगे यहाँ पे तीन आ जाएगा, यहाँ पे चार आ जाएगा, यानी आपको ये वाला पहला वाला mixture तीन लीटर, दूसरा वाला mixture चार लीटर के अनुपात में मिलाना पड़ेगा। यानी पहले mixture और दूसरे mixture का अनुपात जो था एक्स अनुपात वाई वो कितना आ गया तीन अनुपात चार। तो कई सारी मेथड होती हैं, आपको कौन सी मेथड समझ में आती है ये आपको ध्यान रखना है। हमने क्या किया, हमने कहा कि भैया एसिड इस अनुपात में, मतलब वाटर पहले में इतने अनुपात में था, दूसरे में इतने अनुपात में था, हमें रिजल्टेंट इतना चाहिए। तो mixture alligation कहता है कि अगर आप ए और बी अनुपात को मिला के सी अनुपात बना रहे हैं तो जो मात्रा होगी जिसमें इन दोनों को मिलाया गया है वो होगी, अरे सी में से बी घटा लो तो सी माइनस बी, और ए में से सी घटा लो ए माइनस, ये यही अनुपात होगा इनका, सी माइनस बी अनुपात ए माइनस सी, यही अनुपात होगा जिस अनुपात में, मतलब अगर किसी mixture में किसी पदार्थ की मात्रा ए है और दूसरे mixture में उसी पदार्थ की मात्रा बी है और हमें तीस इन दोनों को मिला के कुछ कुछ अनुपात में मिलाते हैं और तीसरा पदार्थ बन के आता है जिसमें उस पदार्थ की जो मात्रा है वो सी है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो ये इनका अनुपात होगा जिस अनुपात में मिलाए गए वो कितना हो जाएगा, A minus C, C minus B का जो अनुपात होगा वही अनुपात हो जाएगा, जो हमने थर्ड मेथड करी वही वाली। तो I hope आपको तीनों मेथड समझ में आ गई होगी। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। ये प्रश्न देखो, ये वाला हम तीसरे मेथड से करेंगे। कहा गया how many KG of rice costing R S forty two per KG should be mixed with seven and half KG rice costing R S fifty per KG so that by selling the mixture at fifty three point one zero per KG there is a gain of eighteen percent. कहा गया बयालीस रुपये प्रति किलोग्राम कीमत वाले कितने किलोग्राम चावल को पचास किलोग्राम पचास रुपये प्रति किलोग्राम की कीमत वाले साढ़े सात किलोग्राम चावल के साथ मिलाना चाहिए ताकि परिणामी mixture को तिरपन रुपये दस पैसे प्रति किलोग्राम की दर से बेचकर अट्ठारह परसेंट का लाभ अर्जित किया जा सके। सबसे पहले तो एक चीज़ बताओ कि अगर कोई चीज़ तिरपन रुपये में बेचने पर अट्ठारह परसेंट का लाभ कमाती है तो उसका क्रय मूल्य कितना बना? आप कहोगे अगर क्रय मूल्य एक्स होता तो अट्ठारह परसेंट का लाभ लेने के लिए एक सौ अट्ठारह बटे सौ में यानी उनसठ बटे पचास में बेचते, यानी एक्स का उनसठ बटे पचास आपको दिया गया तिरपन दशमलव एक। आपको पता है उनसठ नवा पाँच सौ इकतीस होता है, यानी जीरो पॉइंट नाइन हो जाएगा, यानी एक्स बराबर पचास गुणे जीरो पॉइंट नाइन, यानी एक्स की वैल्यू हो गई पैंतालीस, यानी आपके mixture का जो क्रय मूल्य आ रहा है वो पैंतालीस आ रहा है। यानी आपसे बेसिकली पूछा गया कि बयालीस किलोग्राम, बयालीस रुपये प्रति किलोग्राम, पचास रुपये प्रति किलोग्राम का जो mixture होना चाहिए उसका जो आ, mixture, मतलब इनको मिलाने के बाद जो mixture बनना चाहिए उसका क्रय मूल्य पैंतालीस आना चाहिए। यानी आपसे कहा गया कि बयालीस और पचास को किस अनुपात में मिलाया जाए कि mixture पैंतालीस का बन जाए, बस यही पूछा गया। तो आप देख लो, तो आप बयालीस पैंतालीस में से घटाओगे तो कितना आ जाएगा, उल्टा तीर मैंने लगा दिया, वैसे तीर का कोई मतलब नहीं, आपको ये पता होना चाहिए घटाना ही है। तो पैंतालीस में से बयालीस घटेगा तीन और पचास में से पैंतालीस घटेगा पाँच, यानी इनको पाँच अनुपात तीन के अनुपात में बयालीस वाला पाँच और पचास वाला तीन के अनुपात में मिलाना है। अब आपको दिया क्या गया, कहा गया कि पचास रुपये प्रति किलोग्राम वाला कितना किलोग्राम चावल है, साढ़े सात किलोग्राम, यानी जो हमारा अनुपात में तीन है वो वास्तव में तीन ना होके वास्तव में साढ़े सात के बराबर है, यानी जो अनुपात में तीन है वो वास्तव में साढ़े सात किलोग्राम के बराबर है, यानी एक रेशियो कितना हो जाएगा, एक रुपये नहीं एक रेशियो लिख दे रहा हूँ, एक रेशियो कितना हो जाएगा, अगर तीन रेशियो साढ़े सात के बराबर है तो एक रेशियो ढाई के बराबर है, यानी टू पॉइंट फाइव के बराबर होगा। और अगर एक रेशियो टू पॉइंट फाइव है तो हमने बयालीस किलोग्राम वाला पाँच अनुपात में मिलाया है, यानी बयालीस किलोग्राम वाले चावल की मात्रा हो जाएगी फाइव इंटू टू पॉइंट फाइव यानी कि बारह दशमलव पाँच किलोग्राम। यानी हमने बयालीस रुपये प्रति किलोग्राम वाला कितना किलोग्राम चावल मिला है, साढ़े बारह। समझ आ गया। तो तीसरी मेथड ज़्यादातर यूज कर पाएंगे आप, वो बेसिक ही कॉन्सेप्ट है, आपको समझना पड़ेगा, राइट। ये भी प्रश्न उसी आधार, देखो ऐसे प्रश्न आपके मेंस में पूछे गए थे, आप सोच सकते हो इस बार के मेंस का लेवल क्या था। इस बार का मेंस का लेवल पंद्रह हो, सोलह हो, अट्ठारह हो, अट्ठारह वाला चूंकि ज़्यादा पुअर हो गया था, लेकिन पंद्रह सोलह भी मैं कहूँगा ग्यारह सितंबर, पिछली बार ग्यारह सितंबर का जो पेपर हुआ था दो हज़ार अट्ठारह मेंस में, उससे आधा आसान था, मतलब उसका अगर डिफिकल्टी लेवल वो हंड्रेड था तो ये फिफ्टी था। और अगर मैं बात करूँ वो जो दो ग्यारह सितंबर वाला मेंस था वो दो हज़ार बीस के सत्रह और बीस फरवरी का फिफ्टी परसेंट आसान था। तो कह सक जान सकते हो कि क्या लेवल था। कैलकुलेशन बढ़ा रहे हैं, कॉन्सेप्ट एकदम धज्जियाँ उड़ रही हैं कॉन्सेप्ट की। कहा गया in what ratio should sugar costing forty rupees per K G be mixed with sugar costing forty eight rupees per kg so as to earn a profit of twenty percent by selling the mixture at fifty four rupees per kg। यानी कि बीस प्रतिशत का लाभ चाहिए चौवन में बेचने पे। एक चीज़ बताओ, अगर कोई चीज़ बीस परसेंट लाभ पे बेची जाती है, यानी अगर क्रय मूल्य एक्स होता तो बीस परसेंट लाभ पे बेचने का मतलब छः बटे पाँच पे बेची गई, और छः बटे पाँच पे बेचने पे चौवन में बिक रही है, यानी क्रय मूल्य कितना हो गया छः नवा चौवन, यानी एक्स बराबर पैंतालीस, यानी क्रय मूल्य हो गया पैंतालीस। बेसिकली आपको कहना कहा गया है कि चालीस और अड़तालीस रुपये पर किलोग्राम वाले शुगर को किस अनुपात में मिलाएं कि हमें पैंतालीस वाला mixture मिल जाए। बस वही वाला पिछला वाला कॉन्सेप्ट, चालीस अड़तालीस पैंतालीस, वही वाला सेम आंसर आ जाएगा। तो कर दो, पैंतालीस में से चालीस घटेगा पाँच, अड़तालीस में से पैंतालीस घटेगा तीन, अनुपात आ गया तीन अनुपात पाँच। जो अनुपात आएगा वो वही अनुपात आएगा कि इनको किस अनुपात में मिलाने पे रिजल्टेंट पैंतालीस मिला है, राइट। ये देख लो, कहा कि ये drink of chocolate and milk contains eight percent pure chocolate by volume. कहा गया कि एक ड्रिंक है चॉकलेट, मतलब चॉकलेट और दूध का, उसमें आठ प्रतिशत शुद्ध चॉकलेट, शुद्ध चॉकलेट मतलब कि जो mixture की मात्रा होगी उसका आठ प्रतिशत जो होगा वो प्योर चॉकलेट होगा, यानी केवल चॉकलेट होगा। तो if ten litres of pure milk are added to fifty litres of this drink the percentage of chocolate in the new drink is. कहा गया अगर दस लीटर प्योर दूध को पचास लीटर mixture में ऐड किया जाता है तो अभी चॉकलेट की मात्रा क्या होगी। एक चीज़ बताओ, टोटल मिल्क पहले आ, कितना लीटर उसका mixture का हमने लिया है, हमने कहा सर पचास लीटर mixture का हमने लिया है। आपको पता है इसका आठ परसेंट इसमें चॉकलेट होगा, पचास का आठ परसेंट यानी कि चार लीटर इसमें चॉकलेट था, चार लीटर क्या है चॉकलेट। आप देखो अब कहा गया कि दस लीटर प्योर दूध को मिलाया जाता है, यानी कि चॉकलेट की मात्रा तो बदलेगी नहीं, चॉकलेट की मात्रा जितनी पहले थी उतनी ही रह जाएगी, यानी चॉकलेट पहले चार लीटर था अभी भी चार लीटर रह जाएगा, लेकिन mixture की मात्रा पचास ना होकर दस बढ़ जाएगी, यानी mixture की मात्रा साठ लीटर हो जाएगी, यानी कि साठ लीटर mixture में अब चार लीटर चॉकलेट बचा है, तो प्रतिशत में निकालेंगे तो चार बटे साठ गुणे सौ कर देंगे, बस आंसर आ जाएगा। तो बीस तिया साठ, बीस पंजे सौ, यानी कि चार पंचे बीस बटे तीन प्रतिशत क्या है चॉकलेट है, या हम कहें छः सही दो बटे तीन प्रतिशत चॉकलेट है। कुछ लोग कहते हैं cgl mains का पेपर मैं क्यों सॉल्व करूं, भाई ये एमटीएस के प्री लेवल का पेपर, कुछ एक क्वेश्चंस इसमें एमटीएस प्री लेवल के थे, तो आप लोग जरूर करके जाएं। और mixture and alligation का क्वेश्चन जी, अब एक चीज़ बताओ, जो mixture alligation अच्छे से नहीं भी पढ़ा होगा वो करके आया होगा, तो आप लोग कई बार जो डरते हो कि ये टॉपिक नहीं पढ़ा, मैं वही बताता हूँ कि हो सकता है आपने कोई टॉपिक अच्छे से ना पढ़ा हो और उस टॉपिक के बहुत ईजी क्वेश्चन आ जाए। तो ऐसा भी नहीं है कि आपको हर टॉपिक पे कमांड बहुत अच्छी होनी चाहिए। कुछ टॉपिक सबसे टॉपर जो 200 आउट ऑफ 200 लाते हैं उनका भी कोई एक टॉपिक होता होगा जो वीक ही रहता है, ठीक है। तो आप ये समझना चाहिए आपको कि आपका अगर लक अच्छी है तो वहाँ पे एक दो क्वेश्चन ऐसे मिल ही जाएंगे जो आप जो टॉपिक छोड़ के जाएंगे उन्हीं में से पूछ ले जाएंगे, राइट। और बहुत आसान से होंगे वो, आप बेसिक कॉन्सेप्ट या किसी दूसरे चैप्टर या किसी दूसरे टॉपिक के कॉन्सेप्ट से करके चले आएंगे, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। अगर आप फ्री माइंड से पेपर देने जाते हो तो आपका स्कोर अपने आप ऑप्टिमाइज हो जाएगा, राइट।
ये प्रश्न देख लो, कहा गया मिश्र धातु ए में केवल एक्स और वाई धातु का अनुपात पाँच अनुपात दो है, मिश्र धातु बी में इन धातुओं का अनुपात तीन अनुपात चार है। मिश्र धातु सी को ए और बी को चार अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाकर बनाया जाता है। मिश्र धातु सी में एक्स का प्रतिशत ज्ञात करो। बहुत आसान सा प्रश्न है। देखो कहा गया मिश्र धातु ए है, यहाँ पे एक्स लिख लो और वाई लिख लो, एक्स और वाई का अनुपात दिया गया पाँच अनुपात दो, ठीक है। मिश्र धातु बी जो है वो तीन अनुपात चार के अनुपात में है। कहा गया सी में ए और बी को चार अनुपात पाँच के अनुपात में मिला मिला के बनाया जाता है, तो एक्स का प्रतिशत पूछा गया, ठीक है। आप बेसिकली कर क्या सकते हो, आप एक चीज़ बताओ, चार के अनुपात में इसको मिलाया, मतलब ए को मिलाया गया है, पाँच के अनुपात में इसको मिलाया गया, ठीक है। आप एक चीज़ बताओ, आप अगर सात से दोनों में गुणा कर लो तो आसानी होगी, क्योंकि देखो पाँच दो सात ये भी mixture है, चार तीन सात ये भी mixture है, तो सात से गुणा कर लो दोनों अनुपात में, यानी आप मान लो कि अट्ठाईस लीटर इसको मिलाया गया है, पैंतीस लीटर इसको मिलाया गया, आसान हो जाएगा सॉल्व करने में, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। यानी आपको ये मान के चलना चार अनुपात पाँच के ही अनुपात में रखना है, बस आपको इस ऐसा कर लेना है कि उसको भिन्न में ना जाए, और भिन्न में ना जाने के लिए आपको इनको जोड़ के उससे गुणा कर लेना है। अब देखो पाँच दो सात यहाँ पे था, चार तीन सात दोनों बराबर था तो हमने सात से गुणा कर दिया। अब दोनों बराबर ना हो तो मान लो यहाँ पे तीन आता है, यहाँ पे चार, तो पहले इसमें तीन से गुणा करते, इन दोनों को पहले बराबर करते, यानी तीन को बारह बनाते, चार को भी बारह बनाते, फिर बारह से गुणा करते, राइट। तो आपको ये पता होना चाहिए कि क्यों हमने ऐसा किया। अब अगर अट्ठाईस लीटर ए का मिलाया जाता है तो आपको पता है सात बराबर अट्ठाईस है, यानी एक बराबर चार, तो इसमें एक्स की मात्रा कितनी हो जाएगी, यहाँ पे लिख रहा हूँ एक्स, यहाँ पे लिख रहा हूँ वाई, यानी एक्स की मात्रा कितनी हो जाएगी चार गुना बीस, वाई की मात्रा कितनी हो जाएगी दो का चार गुना आठ। ऐसे दूसरे वाले mixture की बात करें, सात बराबर पैंतीस यानी एक बराबर पाँच, यानी ऐसे गुणा कर लो पंद्रह और बीस। बेसिकली अब यहाँ से आपको मैं समझा पाऊँगा कि क्या क्या गया है। हमने अनुपात का गुणा कर दिया, यानी चार अनुपात में लिया था तो एक्स की मात्रा चार पंचे बीस, वाई की मात्रा चार दूनी आठ। ऐसे पाँच अनुपात में लिया था, पाँच दिया पंद्रह एक्स, पाँच चौको बीस वाई, वही चीज़ मैं बता रहा हूँ, वही देखो यहाँ पे फाइनली वही आया। तो मैं अब डायरेक्ट कह देता कि आप अनुपात का गुणा कर लो तो आपको हो सकता है ना समझ में आता, ऐसे आपको समझ में आ गया। तो आपको आगे से ये ध्यान रखना है कि कुछ भी अट्ठाईस पैंतीस नहीं बनाना है, बस आपको अनुपात का सीधे गुणा कर देना है। किसमें, इसमें, इसमें, अगर ये दोनों बराबर, योग बराबर आ रहा है तो ठीक है। तो आपने कहा भैया x की मात्रा पहले मिश्र धातु में बीस हो गई और दूसरे मिश्र धातु में पाँच हो गई, तो पंद्रह हो गई, जब इसको हमने चार अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाया। अब देखो चार अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाओगे तो x की मात्रा कितनी हो जाएगी टोटल पैंतीस, y की मात्रा कितनी हो जाएगी बीस आठ अट्ठाईस। आपसे x की मात्रा का प्रतिशत पूछा गया, x है कितना पैंतीस, और टोटल कितना है, पैंतीस प्लस अट्ठाईस तिरसठ, यानी पैंतीस हिस्सा है तिरसठ में से। तो प्रतिशत में निकालने जाओगे तो पहले पाँच से काट, सात से काट दो, सात पच्चीस पैंतीस, सात नौ तिरसठ। अब आपको पता है कि पाँच बटे नौ को प्रतिशत में बदलना है, एक बटे नौ कितना होता है, एक बटे नौ होता है ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत, एक बटे नौ होता है ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत। तो पचपन बटे नौ कितना हो जाएगा, सॉरी पाँच बटे नौ कितना हो जाएगा, एक बटे नौ अगर ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत होता है तो पाँच बटे नौ उसका पाँच गुना यानी पचपन सही पाँच बटे नौ प्रतिशत हो जाएगा, पचपन सही पाँच बटे नौ प्रतिशत हो जाएगा। तो आपको बस करना क्या है, अब आपने अनुपात देखा था पाँच अनुपात दो, चार अनुपात पाँच, यहाँ गुणा करते बीस आठ, पाँच का इधर गुणा करते पंद्रह बीस। आपको पता है पैंतीस एक्स है आउट ऑफ बीस सात वो बीस आठ अट्ठाईस और पैंतीस तिरसठ, यानी पाँच बटे नौ, एक बटे नौ ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत होता है तो उसका पाँच गुना यानी पचपन सही पाँच बटे नौ प्रतिशत, बस काम खत्म। देखो आपको सारे प्रश्न समझ में आ रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं हुई हो रही होगी, ठीक है। अब देखो ये प्रश्न देख लो, ये भी बहुत आसान सा प्रश्न है। कहा कि एक कंटेनर में 20 लीटर mixture भरा है जिसमें ten litre ten percent sulphuric acid यानी H two S O four है। टेन परसेंट सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि 20 का टेन परसेंट यानी कितना हो गया, दो लीटर क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड है। क्योंकि विलयन में सल्फ्यूरिक एसिड की मात्रा 25 परसेंट करने के लिए मिश्रण में कितनी मात्रा में सल्फ्यूरिक एसिड मिलाया जाना चाहिए। अब देखो हमें दो लीटर को 25 परसेंट कर देना है, यानी इसमें कुछ लीटर ऐड किया जाता है, मान लो एक्स लीटर ऐड किया जाता है, तो आपको पता है अगर सल्फ्यूरिक एसिड ऐड किया गया, mixture 20 लीटर था, mixture भी एक्स लीटर बढ़ जाएगा, और जो mixture है उसका 25 परसेंट ये है, mixture का 25 परसेंट होने का मतलब कि ये mixture का एक चौथाई है, पच्चीस परसेंट एक चौथाई होता है। बस इसी को सॉल्व करो, यानी चार दूनी आठ प्लस चार एक्स बराबर बीस प्लस एक्स यानी तीन एक्स बराबर बारह, यानी एक्स बराबर चार। एक्स क्या था, उस मात्रा की वैल्यू हमने एक्स मानी थी जिसको ऐड करने के बाद जो H two S O four यानी सल्फ्यूरिक एसिड था वो पच्चीस परसेंट हो जाता, यानी हमने कितना ऐड किया, चार लीटर। एक्स बराबर कितना आ गया, चार लीटर। बस आपको ये ध्यान रखना है। तो दो लीटर था, एक्स हमने ऐड किया, बीस प्लस एक्स mixture का एक चौथाई हो गया, यानी आपको ऐसे सॉल्व कर लेना है, राइट। या आप ऐसे कर सकते थे, देखो आपको पता है एसिड है और कुछ और मान लो वाटर है, ठीक है। एसिड ट्वेंटी टेन परसेंट है, यानी कि बीस का टेन परसेंट क्या है, एसिड है, यानी हमारे पास दो लीटर तो एसिड था, तो बाकी क्या होगा, वाटर होगा अट्ठारह। अब हमें क्या काम करना है, इसको दो को क्या करना है, दो को बढ़ाना है, दो में कुछ बढ़ बढ़ रहा है, और हमारे जो एसिड की मात्रा थी वो पहले टेन परसेंट थी, अभी पच्चीस परसेंट हो गई, तो वाटर की मात्रा पहले नाइन्टी परसेंट जो थी वो अभी कितनी हो गई, पचहत्तर परसेंट। पचहत्तर परसेंट मतलब तीन बटे चार हिस्सा।
अब आपको यही ध्यान रखना है कि चूंकि वाटर की मात्रा में तो कोई चेंज आया नहीं, वाटर यानी 18 लीटर ही है, यानी कि 18 लीटर जो है वो मात्रा अब mixture का तीन बटे चार हो जा रही है कुछ ऐड करने के बाद, यानी 18 लीटर mixture के तीन चौथाई के बराबर हो जा रहा है। क्योंकि आपको देख, देख पा रहे होंगे कि 25% तो एसिड हो जा रहा है, हमने कुछ एसिड ऐड करा वो 25% हो गया, यानी वाटर कितना बचा 25%। वाटर में कोई चेंज हुआ नहीं, ना हमने वाटर ऐड किया ना वाटर निकाला, यानी जो ये 18 लीटर है वो नए वाले mixture का तीन चौथाई है, तीन चौथाई अट्ठारह, एक चौथाई छः, तो पूरा कितना हो जाएगा 24, यानी mixture हमारा 24 हो गया। जो mixture 20 लीटर था वो अभी कितना हो गया 24। क्यों? क्योंकि हमने कुछ H two S O four add किया। 20 से 24 बनाने के लिए कितना लीटर ऐड करना पड़ा होगा, 4 लीटर। बस यही आंसर हो जाएगा। तो कई सारी मेथड होती हैं, आप किस मेथड से करना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में बताएं और मैं सारी मेथड लगभग करवा दूंगा। ये प्रश्न करने में किसको हेजिटेशन हो रही है बताओ? जिसने कभी नहीं पढ़ा है, जिसने आज तक नहीं पढ़ा mixture alligation, उसे दिक्कत होगी नहीं होगी। देखो इसको मैं कई मेथड से इसको भी करवा दे रहा हूँ। कहा गया 7 रुपये प्रति किलोग्राम वाले वस्तु को 12 रुपये प्रति किलोग्राम वस्तु के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि हमें टेन रुपीज़ पर के जी वाला mixture प्राप्त हो। देखो आपको पता है, हम मान लेते हैं एक्स और वाई के अनुपात में मिलाया जाए, तो 7 वाला एक्स मिलाया गया तो सात एक्स हो गया, 12 वाला वाई मिलाया गया तो बारह वाई हो गया कुल मूल्य, ये कुल मूल्य हो गया बटे कुल क्वांटिटी कितनी है, एक्स हमने इसको मिलाया, वाई इसको मिलाया, यानी कुल मूल्य बटे कुल क्वांटिटी बराबर आ जाएगा औसत मूल्य। यानी अब इसको सॉल्व करो तो हो जाएगा सात एक्स प्लस बारह वाई बराबर दस एक्स प्लस दस वाई, ये तो हो रहा है, यानी आपका तीन एक्स बराबर दो वाई, यानी एक्स अनुपात वाई बराबर कितना आ गया दो बटे तीन, आपका आंसर आ जाएगा। एक्स बटे वाई कितना आ गया दो बटे तीन। तो यही आपसे पूछा गया। या आप ऐसे कर सकते हैं जैसे हम करते आए हैं, 7 और 12 था, इसको हमने मिलाया और रिजल्टेंट 10 हो गया। अब इसी को सॉल्व करना है तो 10 में से 7 घटेगा 3, 12 में से 10 घटेगा 2, तो यही अनुपात हो जाएगा दो अनुपात तीन, राइट। तो आपको बस समझ आ गया। तो आपको जो लोगों ने mixture alligation नहीं पढ़ा आपको भी समझ में आया होगा, जो लोगों ने पढ़ा था उनको तो मज़ा ही आ गया होगा। और दूसरी चीज़, टॉपिक वाइज मैं कर रहा हूँ तो तीनों दिन जो पेपर हुए हैं उनको इंक्लूड कर रहा हूँ। सी एच जो एम टी एस की क्लासेज होंगी उसमें C H S L, C G L main, C G L pre, phase eight, I B, A C I O के टॉपिक वाइज मैं ट्वेंटी क्वेश्चंस करवाने की सोच रहा हूँ। उसमें अच्छे क्वेश्चंस डालूंगा और ये टॉपिक वाइज में जो सड़े क्वेश्चंस हैं, जैसे आप ये देख रहे होगे कुछ एक क्वेश्चंस मिल गए, तो ये सारे क्वेश्चंस मैं वहाँ पर बहुत मतलब लेवल 1 में डाल के और लेवल 2 लेवल 3 उसी आधार पर डिवाइड करके ही 20 क्वेश्चन करवाऊंगा। 20 21 जितने भी हों, अब 25 से ज़्यादा तो करवा नहीं सकता क्योंकि उतना समय है नहीं। और प्रैक्टिस के लिए मैं आपको इन्हीं वीडियोज़ को रिकमेंड करूंगा जो आप देख रहे हैं, ऐसी वीडियोज़ रिकमेंड कर दूंगा। mixture alligation के बाद मैंने कह दिया वो जाके प्रैक्टिस कर लो। तो इस वजह से ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगी। और प्रीवियस ईयर is the key आपको याद रखना पड़ेगा अगर आप प्रिपरेशन में नए हैं तो, अगर आप वेटरन्स हैं तो आपको पता होगा।
और यहाँ पे जो तीनों चीज़ें लिखी गई हैं, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, ये कर दीजिएगा क्योंकि चैनल यूज़फुल कंटेंट आपको प्रोवाइड करता है। तो आप लोगों को बस थोड़ी सी मेरी हेल्प करनी है, लाइक कर देना है अपने ग्रुप्स में या जहाँ भी शेयर करना है शेयर कर सकते हो, फेसबुक व्हाट्सएप जहाँ भी शेयर करना है। और सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि मैंने देखा है फिफ्टी थ्री परसेंट लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। आप लोग कर दो भाई, क्योंकि इससे क्या होगा, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो रीच अपनी अच्छी होगी और थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा, राइट। और बाकी क्या, बाकी लव यू ऑल, पढ़ते रहो, सेफ रहो। अगर कोई दिक्कत है आपकी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ, यहाँ नहीं बता सकते इंस्टाग्राम पे बताओ, लेकिन बताओ ज़रूर, I will try to help you all, ठीक है। Bye bye, love you all, और पढ़ते रहो, सेफ रहो, बाकी मौज करते रहो।